Hello students, welcome to TarunIAS. Myself Dikshita Mistry. As you can see, today's topic of discussion is China's mysterious influenza outbreak. एक बार फिर से China में कोविड नाइनटीन की तरह ही एक मिस्टीरियस या फिर अननोन कह सकते हैं influenza outbreak ने दस्तक दी है, जिसमें सैकड़ों बच्चों को हॉस्पिटलाइज कराना पड़ गया है for pneumonia like conditions. Pneumonia के कंडीशंस दिख रहे हैं बट एक्चुअली क्या है ये किसी को नहीं पता, डायग्नोज अभी तक डिजीज को नहीं कर पाया गया है और उसकी वजह से influenza कौन सा है, कौन सी virus है, ये भी पता नहीं लगा पाया गया है। WHO इसके लिए बहुत ही सीरियसली कदम उठा रही है, सारे कंट्रीज को प्रिकॉशंस लेने कहा गया है। अब India में भी हेल्थ मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि जो भी state हैं और डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो भी अपने अपने तौर पर स्ट्रिक्ट एक्शंस ले, प्रिकॉशंस ले और जो हमारी surveillance मैकेनिज्म है उसको भी स्ट्रेंथन करे। तो इसी न्यूज़ के कंटेक्स्ट में हम आज ये देखेंगे कि India में ये outbreak है वो पहुंचे नहीं, influenza पहुंचे नहीं, इसके लिए वो कौन सा मैकेनिज्म है जिसके बारे में हेल्थ मिनिस्ट्री बात कर रही है। और साथ ही साथ हम अंडरस्टैंड करेंगे कि virus क्या है, bacteria क्या है और दोनों में डिफरेंस क्या है। Please like, share and subscribe our channel and also do watch other videos as well. Okay, so let's start. What is influenza? Influenza in common terms is known as flu. Flu होता है, flu का मतलब क्या होता है? Seasonal fever. Seasonal fever. Season क्या है अभी? सीजन विंटर का है और सारे लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम ये आम बात है होना। तो बेसिकली सीजन जैसे ही चेंज होता है और टेम्परेचर चेंज होता है और माइक्रोब्स और bacteria, जर्म्स भी जो है वो एक्टिव होते हैं और इसकी वजह से जो सीजनल फीवर है उसे हम flu या फिर influenza कहते हैं। Influenza एक एक्यूट respiratory इन्फेक्शन है जिसमें कान, गले और फेफड़े को इन्फेक्शन लग जाता है और ये influenza virus की वजह से होता है। ओके, virus जो है वो influenza virus है, नाम जैसा है वैसा यहाँ पर flu को भी कहा जाता है। पीपल जो है वो बिना ट्रीटमेंट के ठीक हो जाते हैं, लोगों को सिर्फ रेस्ट करना होता है तीन चार दिनों तक and they get treated without any medicine, because medicine इसकी कुछ है नहीं। There is only one solution and that is vaccination, क्योंकि वैक्सीनेशन से इम्यून सिस्टम हमारा स्ट्रांग होता है और इम्यून जो है, इम्यून सिस्टम वो फाइट करती है फीवर को हटाने में, flu को भगाने में। ओके, स्नीजिंग, कफिंग के थ्रू ये एयर ड्रॉपलेट्स जो है किसी दूसरे ने इनहेल कर लिया तो उन्हें भी ये influenza हो जाता है। तो it's also contagious. Contagious, contagious मतलब हिंदी में संक्रामक। ओके, influenza के बारे में समझा। Let's understand about virus. Virus क्योंकि ये वायरल डिजीज के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो virus के बारे में समझना भी इंपॉर्टेंट है, because from prelims point of view Uh, the question can come between virus, bacteria, difference between both of them and etcetera. Okay, सब माइक्रोस्कोपिक एजेंट होता है ये इन्फेक्शियस एजेंट जिसमें इन्फेक्शन फैलता है और माइक्रोस्कोपिक एक साइज बहुत ही छोटा साइज होता है, बट उससे भी छोटा ये रेप्लिकेट होता है यानी मल्टीप्लाई होता है बॉडी में, लेकिन बॉडी के बाहर इसका कोई सर्वाइवल नहीं है क्योंकि ये जो है वो होस्ट सेल के थ्रू बॉडी में एंटर होता है। होस्ट यानी किसी भी एक सेल को टारगेट किया, उसमें virus लगा और उस सेल के अंदर उसकी एनर्जी को यूज करके ये रेप्लिकेट या फिर मल्टीप्लाई होना शुरू होता है and then it infect that person. Thousands of copies, lakhs of copies ये जो है वो, अ, बन जाती है होस्ट सेल के आने के बाद, and that's how virus spreads. हर तरह की लाइफ फॉर्म्स को इन्फेक्ट करता है। लाइफ फॉर्म्स यानी living beings, plants, animals, humans, हर किसी को virus इफेक्ट करता है। इट्स इंटरेस्टिंग टू नो कि bacteria also gets infected by virus, isn't it? It's interesting. तो वेक्टर्स के थ्रू, एयर के थ्रू ये फैलता है। एयर के थ्रू तो हमने समझा कि if you sneeze and cough then droplets के थ्रू किसी पर्सन को हो जाता है जब वो इनहेल करते हैं। वेक्टर्स यानी agents. Suppose in malaria, malaria is a parasitic disease, तो वो पैरासाइट जो है वो किसी ह्यूमन के अंदर एंटर करने से पहले किसके थ्रू होता है? कोई एजेंट होता है, that agent is mosquito. Okay, तो उसके थ्रू भी virus जो है स्प्रेड हो सकता है। Some common known viral disease are SARS CoV, chicken pox, small pox, measles and COVID nineteen. That was also viral disease. Immune को स्ट्रॉन्ग करना ही इसका एक ओनली ऑप्शन है जिसकी वजह से ये virus है हमारी बॉडी से जा सकते हैं। Virus को स्टडी करने वाला सब्जेक्ट वीरोलॉजी है और ये माइक्रोबायोलॉजी के अंदर आता है। Now this is not very important topic कि वीरोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी है, but why I am telling you this? Because whenever you read newspaper articles, तो आर्टिकल्स में ये सारे टर्म्स आएंगे, फिर आपको डिक्शनरी लेके बैठना होगा। तो जब मैं यहाँ पर हूँ एक्सप्लेन कर रही हूँ तो why dictionary, you can learn from here. So that's why these terms makes your article reading easy, convenient करता है और आपको ज़्यादा चीज़ें अच्छी तरह से समझ में आती है। एक बार में ये, अ, ऐसा नहीं है कि मैंने मेंशन कर दिया तो you will you know automatically understand everything. In every video I try to bring those kind of easy terms ताकि आपको आर्टिकल्स, न्यूज़पेपर्स को कनेक्ट करने में ईजी हो। Okay, that was about virus. Now bacteria. Bacteria क्या है? Bacteria एक ऑर्गेनिज्म है, सिंगल सेल यानी एक सेल का बना होता है, but it's living, living organism. Living है यानी ये खुद का फूड बनाता है, खुद ग्रो कर सकता है, खुद मल्टीप्लाई भी हो सकता है through binary fission. Okay, so that are the features of single celled organism bacteria का। एंटीबायोटिक इसके लिए काम करता है to kill that bacteria. Antibiotic अगर कभी किसी डॉक्टर ने किसी को प्रिस्क्राइब किया है, that means that person is suffering from bacterial disease such as tuberculosis. Got it?
सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है तो इसको होस्ट सेल की जरूरत नहीं पड़ती है। Virus में क्या है, होस्ट सेल की जरूरत पड़ती है। नाउ यहाँ पर सर्वाइवल खुद है क्योंकि फूड खुद का बन रहा है, ग्रो खुद कर रहा है, nothing. There is healthy bacteria as well for जैसे डाइजेशन, ह्यूमन बॉडी में डाइजेशन है तो वहां पर हेल्दी bacteria हमारी हेल्प करते हैं। So there are two categories of bacteria, healthy, non healthy, bad, good. Virus से बड़े होते हैं। अनदर डिफरेंस, Virus बड़ा या bacteria बड़ा, तो you can say bacteria बड़ा होता है, Virus छोटा होता है। तो क्लियरली यहाँ पता चल रहा है कि bacteria और Virus के बीच में क्या डिफरेंस है। I have given this image for your reference. Single celled organism है, हमने स्कूल में बहुत बार पढ़ा ये चीज कि साइटोप्लाज्म होता है, न्यूक्लॉइड होता है, सेल वॉल है, कैप्सूल है। तो just pause the video for a second, see it reference के लिए। हो सकता है एग्जाम में when you know some kind of question आए तो आपको फिगर आउट करने में, क्वेश्चन को समझने में ये इमेज शायद कभी हेल्प कर दे। So that's how these things are important. Okay, got it? We understood bacteria, we understood virus, we understood the difference. Now let's understand about the mechanism that I was talking about. वो मैकेनिज्म क्या है? वो मैकेनिज्म है Integrated disease surveillance project. ये surveillance project को मिनिस्ट्री ने बोला है स्ट्रेंथन करने के लिए हर एक district और हर एक स्टेट में। सेंट्रल लेवल पे एक सेंट्रल surveillance यूनिट होती है, फिर उसके बाद स्टेट surveillance यूनिट होती है, एंड then उसके बाद district surveillance यूनिट होती है। ओके, ये प्रोजेक्ट 2004 में लॉन्च हुआ था, उसके बाद ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में भी कंटिन्यू किया गया था। अब नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर इसको रन किया जा रहा है। एम देखें तो surveillance एक्टिविटीज, देखा जाए surveillance project नाम है तो surveillance एक्टिविटी इसका प्राइमरी फंक्शन है। देश में किसी भी district, किसी भी जगह पे कोई भी outbreak हुआ है such as bird flu, H one N one, H five N one, okay, so उन सारी चीजों को surveillance कौन करता है? इस प्रोजेक्ट के अंदर जो यूनिट्स हैं वो करती हैं। फिर ऐसे outbreak को टैकल करने के लिए ह्यूमन रिसोर्स की जरूरत है, such as nurse, doctors, paramedics etcetera. तो अगर वो नंबर्स में कम हो रहे हैं तो पता चलता है कि ठीक है उनके नंबर्स को बढ़ाना है, ट्रेनिंग की कमी हो रही है तो ट्रेनिंग देनी है। ये ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का काम भी इस प्रोजेक्ट के अंदर होता है। Third is strengthening laboratories. COVID nineteen में ये हमें बहुत अच्छे से पता चल गया कि अगर किसी disease को, खासतौर पे वायरल बैक्टीरियल disease को कंट्रोल करना है तो we need good laboratories, strong laboratories, क्योंकि उस समय नेजल स्वैब्स, थ्रोट स्वैब, ये सारी चीजों को टेस्ट करना था and we were not having sufficient laboratories in India, specially in towns and villages. So that's why laboratories को भी नेटवर्क uh, में कोऑर्डिनेट करना होगा और स्ट्रेंथन करना होगा, जो इस प्रोजेक्ट के अंदर किया जा रहा है। लास्ट है डेटा कलेक्शन।
Data आज के टाइम पे it's equal to gold, right? पहले कोल हुआ करता था gold, now data is the new gold. Data इसलिए क्योंकि डेटा से हमें फ्यूचर जो है हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, राइट? तो if data is being collected of these kind of diseases, then we can form a futuristic plan, strategy. Suppose कि केरला में कोविड बहुत बड़े स्तर पे था, बहुत डीपली घुस गया था, तो अभी हमें पता है कि वहां पर दूसरे डिजीज है such as this influenza virus, अगर वो यहाँ पर आया India में तो बेसिकली महाराष्ट्र या केरला यहाँ पर ज्यादा चांसेस है कि लोगों को हो, क्योंकि ऑलरेडी पोस्ट पैंडेमिक उनके अंदर इश्यूज आ रहे हैं और उसके बाद इम्यून सिस्टम उनकी वीक हो गई है। तो ये डेटा से हमें पता चलता है कि किस एरिया पे फोकस करना है, कहाँ पर ज्यादा ध्यान, ध्यान देना है, कहाँ चीजों की जरूरत है। तो डेटा कलेक्शन भी इस प्रोजेक्ट के अंदर एक काम है, ओके, जो वीकली अपडेट होता है, वीकली बेसिस पे यहाँ पर इस यूनिट जो है हम बात कर रहे हैं वो अपडेट करती है इन सारे डिजीज के बारे में। So I hope you understood the topic well कि किस तरह से China में जो outbreak है वो India में नहीं आने के लिए इस तरह के प्रोजेक्ट को स्ट्रेंथन किया जा रहा है, difference between virus and bacteria and so on. Okay, so that's it for today. Please, uh, watch other videos as well and like, share and subscribe. Thank you.